अज हम बात करने जा रहे हैं pin bar strategy के बारे में पहले मैं आपको थोड़े pin bar के features बताऊँगा कैसे pin bar हमने लेनी है उसके बाद मैं बताऊँगा pin bar जब भी हमने entry लेनी है किस type की entry लेनी है और इसके बाद जो live trade में लुँए लाइव ट्रेड में भी आपको मैं दिखाऊंगा लाइव ट्रेड लेके किस स्ट्रेजी को कैसे यूज करना है सो सबसे पहले है क्वालिटी ओफ पिन बार पिन बार की क्वालिटी क्या गया होनी चाहिए जो जनी की पिन बार होती है उसकी बोड़ी बिलकुछ छोटी होनी चाहिए और उसकी विक लंबी होनी चाहिए उसकी बोड़ी से यह मैं आपको भी फोटो में भी दिखाऊंगा कि पिन बार कैसी होनी चाहिए और इसकी दूसरी क्वाल्टी है विक ओफ पिंबा स्थिक आउट ओफ सुराउंडिंग प्राइज बार जनकी पिंबार रेंजिंग मार्केट में नी होनी चाहिए इसकी पिंबार की पहले 3-4 बार अप पूनी चाहिए या डाउन होनी चाहिए जनकी डिपेंड है आपने सेल या बाई लेनी वह मैं आपको भी एक्स्पेंट करूंगा सारा तो देखते हैं यह पिन बार रेफरेंट शीट है इसमें आप देख सकते हैं बुलिश पिन बार विद लॉंग टेल बैरिश पिन बार इनमें क्या है आप इसकी भी देख सकते हो बॉडी से तीन गुना जादी इसमें जो वाइट अलिए बुलिश है यह वाली पिन बार है बैरिश है यह नीचे क्लोज होई है बुलिश अली उपर क्लोज होई है यह सारी तरह कि पिन बार जैनकी बैस्ट पिन बार इसे ट्रीट कर सकते हैं और दूसरा जैनकी है अगर पिन बार छोटी हो तब क्या करन कि बॉड़ी से लंबी है इसे भी हम लेंगे पिन बार पर इस पिन बार में क्या है इस पिन बार में एक्शली मार्केट यहां पर आ जाकर नीचे को क्लोज होगी है यहां पर क्लोज होगी है तो जनकी बुलिश पिन बार में बॉड़ी उपर हो अगर पिन बार छोटी है तो पोडी वोड़ी ओपे क्लोज भी होना चाहिए deeper than time इसमें बार नीचे को close यह यह बह ठीक है, यह यह क्युन गलत है? को यह पिन बार नीचे नहीं close हुई है ऊपर आके close हुई है और इसकैने इतनी लंबी नहीं है, अगर विक यह लंबी होतीज्ञ ऐसी यह अग्जामपल है इस इस अच्छ पिन बार है अगर विक छूटी हो और जिनकी ऐसी पिनबार हो तो आपने उसे ट्रेड नहीं करना अभी मैं आपको एक्जाम्पल्स वगरा भी दिखाऊंगा उसके बाद जो स्ट्रेटेजी मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसमें हम सिर्फ तीन तरह की कंफ्लूएंस देखते हैं पिन बाग की काफी सारी स्ट्रेटेजी होती है पर जो यह स्ट्रेटेजी है इस स्ट्रेजी में आप वन मिनट से लेकर डेली तक हरी एक टाइम फ्रेम में आप ट्रेड कर सकते हैं सबसे पहले confluence होती है trend की trend up pay down या consolidation trend कैसे check करना है up pay down ये भी हम अभी बात करेंगे तो uptrend की confluence down जो consolidation side by market है उसमें हमने trade नहीं करना हमने trade लेनी है uptrend या downtrend में उसके बात दूसरा है pin bar on horizontal support and resistance level horizontal जैनी की level नीचे support level हो उपर resistance level हो उस पर pin bar बने जनी कोई नहीं horizontal support and resistance level होना चाहिए और तीसरी है EMA की confluence 8.21 EMA exponential moving average ये जानी की तीन चाहिए हमने strategy में चेक करनी है EMA को हम dynamic support and resistance भी कहते हैं तो ये बस तीन confluence आप में चेक करनी है कोई भी trade लेनी है and आपके result बहुत ही जनी की अच्छे होंगे चेक करते हैं ये जनी की अभी मैंने बताया जैसे आपको बताया है इसमें पहली confluence मैंने क्या का था downtrend और या uptrend यहां पर downtrend है अगर market यहां पर sideway चल रही है sideway तो हमने trade नहीं लेनी हमने markets हमने समेशा wait करना है कि हमारे पास यह जो setup मार्किट में बार बार आते है दिन में बहुत बार आते है तो है क्या confluence मैंने तीन confluence आपको बताई है सबसे पहले confluence मैंने बताई थी uptrend यह downtrend इसमें यह पहली confluence है यह downtrend में है second confluence इसमें क्या है second confluence इसमें है यह वाला level horizontal level यह पहले support level था market नीची आई breakout हो इसका और यह resistance level मन गया और यहां पर pin bar है यह जनकी हो गया horizontal resistance level second confluence हो गी third confluence क्या है moving average है यह जो pin bar है pin bar की जनकी जो week है week जनकी 20 EMA के आसपास होनी चाहिए और जनकी नीचे आके यहां पर close हो जाए तो यह जनकी सबसे बढ़िया trade है अगर कोई भी मालो यहां पर लगा लो यह कौन सी बार के example दूँ मैं तो कुई बार जैसी यह मालो pin bar है यह pin bar की week आप देख सकते हो pin bar की week यहां पर नहीं गई उपर तक नहीं गई यहां पर close हो गई अगर आप यहां पर entry लेते तो आपका यह SL हिट हो जाता है तो आपने pin bar में क्या देखना है आपने pin bar ऐसी नहीं लेनी यह moving average के पास आपने देखनी है कि उसकी week 20 moving average के जितनी पास होगी उतना बढ़ी है और जैनकी जैनकी उसकी body बिल्कुल छोटी हो यह दूसरी example है इस example में क्या है इस example में कोई कही बार होता है trend जैनकी बहुत ही ज्यादा जैसे आप ट्रेंड होता है तो इसमें हमें कही बार जैनकी जुरूरती नहीं पड़ती हो रिजेंटल एंड सोरी हाँ यह पर कोई horizontal level नहीं है market जैनकी इसमें दो confluence है पहली confluence है कि trend आप है दूसरी confluence क्या है EMA की जैनकी यह ATMA मार्केट नीचे आई यहां पर 21 moving average के पास है जैनकी अब 20 भी यूज कर सकते हो 21 exponential moving average भी यूज कर सकते हो दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हो और यह market नीचे आई नीचे आके यह उपर जाके close होगी तो यह भी जैनकी best entry है यह देखे यह थोड़ी ऊपर गई यहां पर आई यह जैनकी थोड़ी इतनी अच्छी नहीं है कोगी यह इस पर पूरा retracement नहीं हो market का market जैनकी ट्रेड कर सकते हो आप जैनकी कोई problem नहीं है पर अगर यह यह entry इस level पर होती है और उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया था quality of pin bar starting में जैनकी पहली quality उसकी होनी चाहिए कि विक उसकी लंबी होनी चाहिए यह देखें इसकी विक काफी लंबी है जैनकी best pin bar यह भी best यह विक लंबी है इसकी body से दूसरा मैंने आपको बताया था कि stick out of surrounding जैनकी उसके पहले की 3-4 पार या पहले की 3-4 बार जैनकी आ होनी चाहिए दाओन होनी चाहिए जयन्ट cottonagus कोनी क lottery चाहिए जैसिये फिन बार बनी है इसकी पहले बार देखो यह consolidation चाहिए तो यह अच्छी बार नहीं है ंच्छίο आप दीख सकते हैं जनकी इसके काफी सारी स्ट्रेटेजी है जैसे यह horizontal resistance level है support level है यहां पर market आती है यहां पर भी trade ले सकते हो पर जो जनकी मैंने strategy बताई है confluence of trend यह वाली यह जनकी सबसे best trade है इसके fail होने के chances बहुत ही कम है जब कि इस strategy में जनकी कही बार भी breakout करके ऊपर भी चली जाती है तो इतने जनकी chances नहीं है कोगी यह counter trend trade होती है for example trend down आ रहा है आप trend के against trade ले रहे हो तो इसलिए जनकी इतनी अच्छी strategy नहीं है यह best strategy यह है कि trend नीचे जा रहा है trend के साफ trade करो और आपने यह तीन confluence देखनी है इसमें check it before enter a trade जनकी ट्रेड में एंटर होने से पहले आपने क्या कर चेक करना है अपने अपनी चेक लिस्ट भी बनानी है आपने क्या कर चेक करना है सबसे पहले trade is with good risk and reward ratio जनकी trade अच्छे risk and reward minimum आपने one to one की ratio two risk and reward की trade लेनी है उससे कम की trade नहीं लेनी है जो मैं strategy बता रहा हूँ इसमें तो वैसे आपको unlimited risk and reward मिलता है और एक वार आपके favor में चली जाए तो आपने जनकी break even कर देना है अपना SL उसके बाद SL को trail करना है आपने इस cancer yes होना चाहिए कि अच्छा risk reward आपको मिलना चाहिए यह ना हो आप जनकी risk ले रहे हो 100 dollar का profit ले और 50 dollar का ऐसा नहीं करना अगर आपने risk लिया है 50 dollar का तो आपका profit 100 dollar होना चाहिए सेकंड इसमें है I am acting logically or emotionally इसमें कि क्या है कि कई बर हम emotionally trade करते हैं जनी हम screen के सामने बैठे हैं market हमें कोई entry नहीं मेरी आपने जनकी wait करना है trade नहीं लेनी wait करना जब आपको setup मिलेका तब ही आपने जनकी trade करनी है होता क्या है जा हो screen के सामने जाते हैं हमारा दिल यहीं करते हैं यार बस जनकी market में enter हो जाए तो आपने ऐसा नहीं करना हमेशा जनकी आपने आपना जो trading plan बनाया होगा उसी साफ से आपने entry करनी है emotionally आपने market में enter नहीं होना उसके बाद is there is setup or I am just making one up यह जनकी जो मैंने अभी बात कि थी emotional की जब हम screen के सामने बैठे होते हैं setup ना भी हो हम अपने मन से बना लेते हैं यह setup बन गया चलो entry ले लो ऐसा नहीं आपने करना आपने सिर्फ जनकी high probability trade लेनी है जिसमें जनकी तीनो confluence हो वो आपने trade करनी है यह अभी सबसे पहले हम बात कर चुके हैं जनकी आपने easy two hour देखना है hard two hour जनकी easy risk and reward हो आपका जनकी difficult वाला risk and reward में देखना आपने इसके बाद pin bar entry of two type जनकी pin bar की entry दो तरह की होती है सबसे पहले होती है 50% rate trace 38 to 50% rate trace यह normally हम use करते हैं daily time frame में और इसके बाद दूसरी type की entry होती है on stop entry पर इन बार close होते ही हम जनकी entry ले लेते हैं यह daily से lower time frame h1, m30, m15, m5, one minute जनकी कोई भी time frame हो आपने आप उसे on stop entry ले सकते हैं आप जनकी इसमें 50% भी ले सकते हो पर आपको यह नहीं की बहुत ज्यादा experience चाहिए सबसे पहले आपने क्या करना है आपने low time frame में इस पर command हासिल करनी है on stop entry पर pin bar close होई, close होने के बाद जनकी आपने अपना order लगा देना है थोड़ी information pin bar के बारे में always look for a trade in direction of market moving इसमें यह अगर market उपर जा रही है तो आपने जनकी buy की trade ढूंड़ी है यह नहीं की market उपर जा रही है और आप sale की trade ढूंड रहे हो get experience at finding a good one then learn from your mistake जनकी आपने करना कि आपने की starting में तो आपने जनकी trade लेनी है जितनी भी अपना demo account बनावे जितनी भी trade ले सकते हो उतनी जनकी trade लेनी है जनकी आप mistake करोगे तभी जनकी आप सीखोगे अगर आप डरते रहोगे कि यह कहीं loss ना हो जाए जाहे demo पर कर रहे हो आपके दमागे आएगा यार मैंने सिर्फ high probability trade लेनी है यह नहीं लेनी starting में आपने क्या करना है जितनी trade ले सकते हो उतनी trade लेनी है और उसका result देखना है और check करना कि क्यों failure learn from your mistake इसके बाद जो EMA मैंने बिताई है आपने range bound market में trade नहीं करना है आपने trade करना है जब trend up है या trend down है जो मैं आपको live entry लेकर दखाऊंगा उसमें आपको पता लग जाएगा कि कैसे चेक करना है trend up है या down है उसके बाद है इन up trend minor resistance level break of turn इसमें यह है अगर daily trend अप चल रहा है मालो daily का trend अप चल रहा है आप entry ले रहे हो 15 minute पे 15 minute में आपने pin बार देखी आपने जानी कि sale की entry आपको लगेगा आपने pin बार बनी और positive direction में आपको लगेगा कि market नीचे जाएगी market नीचे जाएगी पर थोड़ा सा नीचे जाकर market फिर ऊपर चली जाएगी कोई जो छोटे time frame में जो भी जनी कि against trading signal बनेगा वो जनी कि minor resistance level होता है पर daily का trend powerful होता है तो वो level को break कर देता है लाइव trade आपको दिखाऊंगा उसमें आपको पता लग जाएगा कि मैं क्या बात कर रहा हूं trader who often trade all type of pin bar get stress and do emotional trading आपने क्या करना है सबसे पहले जो मैंने यह strategy जनी की बताई है यह बताऊंगा आपने जनी की जो मैंने बताई है अभी जनी की 3 conclusions आपने देखने हैं सिर्फ उसी strategy पर आपने trade करना है आपने यह नहीं कहना कि हाँ भी horizontal support level है चलो यहां पर भी ले लो यहां पर स्टार्टिंग में सबसे पहले एक पर command हासल करो फिर उसके बाद दूसरी जनी की strategy पर जाओ जैसे यह है यह भी जनी की strategy है यह support level है market ने ब्रेक आउट किया उसके बाद रीटेस्ट हुआ यहां पर जो मैंने आपको entry की बात की थी 50% retracement वो इसमें explain कियो है यह pin bar है काफी बड़ी pin bar है daily की तो इसमें आपने करना है कि आपने यहां पर pending order लगा देना है इसके 50% देख यह देखके pending order buy order लगा दिए pending उसका stop loss आपका यहां पर आ गया तो market नीचे आई जैसे नीचे यहां पर आपका order trigger हो जाएगा उसके बाद market उपर यह भी इनकी strategy है resistance वह तो जो मैंने आपको strategy बताई है उसमें same ही चीज है पर इसमें थोड़े swing बड़े हैं जो मैंने strategy अगर आपने जनकी bullish pin बार देखी नीचे pin बार देखी market उपर जाएगी वह fail हो जाती है इसका मतलब क्या है कि जनकी selling pressure ज्यादा है तो market और नीचे जाएगी तो आपने जनकी sale की entry find करनी है ना कि buy दूसरा है substantial move occur when pin बार fail अगर pin बार fail हो जाती है तो जनकी आपने note किया होगा market जनकी बहुत speed से जनकी next एक दो बार speed से नीचे जाती है तो यह वही बताया होगा कि यहाँ अगर pin बार fail होती है यह trend की strength के बारे में वहाँ में बताती है कि trend भी ही कही है strong है इसके बाद है let's go and trade in the live market अब हम live market में चलते हैं और देखते हैं कि trade कैसे करना है strategy को यह दो ट्रेडे लिए हैं दोनों को अभी आपको सारा कुछ explain करेंगे और एंड में आपको result भी इसके दिखाएंगे लेस्ट गू अजस्वेट है कि हालो फ्रेंट्स यह मने अपनी च्रेड लिया है थोड़ी जियर पहले 50 मिनिट को यह आप देख सकते हूं trend ऊपर को जा रहा है यहां पर यह फिन बार बनी है मैंने यहां पर मार्के में ऊपर रिमूट किया है पर यह माइनस माइनट फोड़ी रिजिस्संस आइसलिए मार्केट यह टेस्ट कर रही है इसको कि मैंने इंट्री कैसे लिए थी सबसे पहले मैंने यह चाट लगा यह है फोर आवर वन आवर थाटी मिनिट फिफ्टी मिनिट फ्वाइम निट आप सारे टाइम क्रेम जाने की रीड कर सकते हो इस स्ट्राटेजी के साथ इसमें अगर आप देखो डेली क्या trend है मैंने अभिजंट फिफ्टी मिनिट में ली थी तो देख लेते हैं कैसी जा रही है यह मैंने पहले entry लिए थी एक इसी और time frame में मैंने लिए थी h4 time frame में मैंने लिए entry तो अभी यह हमने live entry लिए live account पर यह आप देख सकते है live account तो देखते हैं अभी कैसे play out होती है थोड़ा हमें wait करना होगा यह मैं ऐसा करता हूं मैं recording code पर रख देता हूं और थोड़ी देर बाद हम यह trade को देखने कि यह कैसे जा रही है इसमें आप देख सकते हो 4 hour uptrend h1 uptrend m30 uptrend m15 uptrend m15 uptrend m15 में तो भी retracement हुई है यहां पर भी retracement हुई है जो मैंने entry ली है वो मैंने इसमें 15 मिनिटे साफ चली है इसमें आप देख सकते मार्किट उपर गई यह market ने retracement दी EMA की confluence है और अब यह इसे break out करके उपर जाएगी जो पहली trade हमने ली थी जी वी टी ए यूड़ी जी बहुत है तो वह भी trade हम चेक कर लेते हैं अ आप झाल बहुत भी खुड़ी साइड वे चल रही है 15 मिनिटे हमें ली थी trade हमें इस पर ठेड ली थी तो यह थोड़ी इसमें वीक्नेश हो पॉसिवली अब यह ब्रेक आउट करके ऊपर जाएगा चलो देखते हैं अब मैं दोबारा होल पर लगाने लगा हूँ खुड़ी देखते हैं क्या कैसे चल रही है पर यह देख सकते हैं आम मार्के भी हमारे फेवर में मूव ना शुरू हुगे हैं और अगर हमने दूशे देख लीथी धी जीथ एनजड वै कर यह अपर डेली थी फ्ल bites never व्ल ख यह भी हमारे फेवर में जानी हुगे तो अभी देखते हैं क्या होता है अम लेन बनार लुकावज यहां पर देख सकते हैं, मार्केट ने यह रेवल ब्रेक आउट कर दिया, यह बला इसको ब्रेक आउट हो गया, तो पॉसिवली अब मार्केट ऊपर जाएगी यह ब्रेक आउट हो चुका है, मार्केट सीधा ऊपर जा रही है, अभी देखते हैं कैसे जा रही है यहां पर देख सकते हैं हमने अपनी एंट्री बेक इवन कर दिया कि अगर मार्केट यहां से रिवर्स भी करते हैं तो हमें कोई लॉस ना हो इसमें जैसे मार्केट आपके रिस्क रिवर्ड वन आर को टेच कर ले आपने अपनी एंट्री ब्रेक इवन कर देना है अभी आपको मार्केट अगर वापस की यहां पर आ जाती है मुझे लॉस भी होता है तो मुझे फरक नहीं पड़े इसी स्ट्रेटेजी में होता गया है होगा जैनि काफी टाइम होगा भी आपके एसल यहां पर हिट हो जाएंगे पर अगर मार्केट यहां पर नहीं आए मार्केट सीधा ऊपर जानी शुरू होगी तो तब आप सूच लोगी आपको कितना प्रॉफिट होगा इस स्ट्रेटेजी में थोड़ा यह है कि कई पर ऐसे होते हैं मार्केट यहां पर जैनि की दोबारा आई आपका एसल हिट हो गया और जेनकी दूसरी strategy में क्या करते हैं आप जेनकी ये भी ऐसे कर सकते हैं आप आप अपना जेनकी 1 की ratio 2 risk के reward जेनकी fix कर लो अगर market बहां पर जाएगी तो आपको जेनकी 2 वार मिल जाएगा यहां पर हमने यह दूसरी एंटी ली थी, यह भी मैंने ब्रेक इबन कर दी है, यहां पर पेन बार आई है, हो सकता है मार्केट यहां से डाउन आदे है, पर अभी डाउन भी आजाती है तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैंने अपनी एंटी ब्रेक इबन कर क्योंकि मुझे कोई लॉस नहीं होगा, बक्की देखते हैं कैसे होता है, अभी आप यह प्रेट देख सकते हो, जैनि मार्केट जैसे मैंने आप पहले बदाया था, क्योंकि मार्केट नीचे आ दिया, आपके ऐसल हिट, मार्केट जैनि बिल्कुल नीचे है, तो मैंने क्या मैंने अपनी जैनिकी जो एसल, जैनि लो टाइम फ्रेमे जाकर बिल्कुल जैनिकी एंट्री पॉइंट के पास कर लिया, तो भी मार्केट तू आर से रिवर्स होई है, तो देखो, पोस्लिवली हो, एसल भी हिट हो सकता है, दूसरा है, यहां भी मार्केट तू आर के पास जैनिकी वहां से रिवर्स हा रही है, यह भी मैं ब्रेक इवन कर देता हूँ है, जैनिकी इसे कर देता हूँ है, बिल्कुल इसके पास, अगर मार्केट नीच टेक लिया है, तो मुझे कोई प्रोज़न नहीं होई है, अब बखी देखो अभी कैसे जा रही है प्रेड, अब यह देखिए फैंट, यह जो हमने टेंटी ले थी जी बी पी ए यूडी पर, मार्केट यह ऊपर गई, टू रिस्क्रिवाट रिवेश्यों थे, यहां पर यह रिटर्न हो गया, हमने अपना बेक इवन किया हूँ था, बेक इवन हमारा सल हिट हो गया, जो दूसरी टेड है, यह अब ही चल रही है, तो देखो भी यह कैसे जारी है, यह आप पर डिपेंट, अगर आपने डूबर पर प्रॉफिट लेना है, तो तो दूबर पर ले सकते हैं, यह जनकि आपके एक्स्पीरियंस पर डिपेंट है, इस्स्राटिंग में आपने क्या कहा है, आपने आपने अपने चेक करना है, बेक्गराउंड में कोई रिजिस्टंस लेवल तो नहीं है, यह दिखो, कोई भी रिजिस्टंस लेवल नहीं है, इसका मतलब यह जनकि मार्किट के रास्ते में कोई रुखावट नहीं है, यह उटरी जाएगी, तो बासमीन में, मेरा मक्सर स्ट्रेट कर दिखाना कि यह जो आपको स्ट्रेटेजी बताई है यह स्ट्रेटेजी आपने कैसे युज़ कर दो त्रेड ली थी आप उसके रिजर्ड देख सकते हैं यह जनकी जो पहली ट्रेड ली थी यह पर हमारा पर देखें मार्केट हमारे अगर हम नहीं करते हैं यह जो भीड़ी एक और वार्ड त्रेड ली थी यहाँ पर हमने ट्रेड ली थी यहां पर मैंने वीडियो क्लोज गड़ीती है तो सब्सक्राइए कर दोष उसके देख लो यह हमारे फेवर में जाना शुरू हो गई थी मैंने यहां पर टू आर पर नॉर्मली में जनी टू आर पर ब्रेक इवन करते हैं जब टू आर से उपर चले आती है पर आप पर जनकी आपके एक्स्पीरियंस पर डिपेंड है आपने जनी कितना रिस्क और रिवार्ड लेना है या क्या करना है जनकी आप पर डिपेंड है आपने कैसे करना है तो बाद यह स्ट्रेटेजी है अगर आपका कोई भी question है तो आप comment box में comment कर सकते हैं don't forget to like this video and subscribe my channel thanks for watching, bye